हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरे चैनल engineering Guruji में। आज के इस वीडियो में हम लोग centrifugal pump के सारे पार्ट्स के नाम, साथ में उसका क्या काम है और महीने में क्या-क्या इक्विपमेंट को चेक करना चाहिए, monthly check points के बारे में भी हम लोग इसी वीडियो में जानेंगे। तो वीडियो बहुत नॉलेजेबल होने वाला है। अगर चैनल में नए हैं और इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो अभी तुरंत चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए जिससे आप लोगों को रेगुलर नोटिफिकेशन मिलते रहेगा। दोस्तों चैनल का मेंबरशिप अभी तक अगर आपने ज्वाइन नहीं किया है तो तुरंत जाकर चैनल का मेंबरशिप ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि मेंबर्स के लिए स्पेशल वीडियो अपलोड हो चुके हैं दोस्तों। तो चलिए करते हैं वीडियो को स्टार्ट, वीडियो में बने रहिएगा अंत तक। हम लोग सबसे पहले यहाँ पे ड्राइव साइड से समझते हैं और ड्राइव साइड से समझते हुए पूरी पार्ट्स के नाम को जानेंगे और उसका काम को जानेंगे। तो अभी हम लोग यहाँ से स्टार्ट करते हैं। तो ये जो सबसे पहले देख रहे हैं ये एक कपलिंग है दोस्तों, जिसका फ़ोटो आप लोगों को हर एक इक्विपमेंट का दिखता रहेगा डिस्प्ले में रेगुलर। ये कपलिंग है, ये क्या काम करता है, ये ड्राइव का काम करता है। ये पूरे पंप को इसी कपलिंग से ड्राइव दिया जाता है। यहाँ पे लवजॉय कपलिंग भी हो सकता है, पिनबुश कपलिंग भी हो सकता है, कोई सा भी कपलिंग यहाँ पे हो सकता है। वो कपलिंग का काम क्या है, ये पूरे पंप को ये ड्राइव करने का काम आता है। इसको मोटर के साथ यहाँ पे कनेक्ट कर दिया जाता है कपलिंग के साथ, और ये पूरे पंप को ड्राइव करना स्टार्ट कर देता है दोस्तों। ये वाला जो देख रहे हैं यहाँ पे, ये वाला एंड कवर है, ये बेयरिंग को कवर करके रखता है, डस्ट वगैरह अंदर जाने से रोकता है दोस्तों। और ये वाला जो देख रहे हैं लॉक नट लिखा हुआ है, ये जो यहाँ पे ड्राइव साइड का जो बेयरिंग रहता है उसको लॉक करने के लिए लॉक नट का इस्तेमाल किया जाता है दोस्तों। यहाँ पे देखिए डी ई बेयरिंग लिखा हुआ है, ड्राइव एंड का बेयरिंग है यहाँ पे। ये वाला जो देख रहे हैं ये ड्राइव एंड का बेयरिंग है। और ये जो देख रहे हैं ये शाफ्ट है दोस्तों, और इसी शाफ्ट से पूरा जो पंप का इक्विपमेंट है वो कनेक्टेड रहता है। इस पर बेयरिंग भी कनेक्ट रहता है, इस पर इम्पेलर वगैरह सारा चीज़ इसी शाफ्ट में जुड़ा हुआ रहता है दोस्तों। ये वाला जो पूरा पार्ट्स देख रहे हैं यहाँ से यहाँ तक, ये बेयरिंग हाउसिंग है। इसी पे दोनों बेयरिंग इंस्टॉल रहते हैं, ड्राइव एंड का भी और नॉन ड्राइव एंड का भी बेयरिंग इसी हाउसिंग के अंदर में इंस्टॉल रहता है दोस्तों। यहाँ पे देख रहे हैं ये नॉन ड्राइव साइड का बेयरिंग है। और बेयरिंग का इस्तेमाल पंप में क्यों किया जाता है, पंप में ही नहीं किसी भी इक्विपमेंट में बेयरिंग का इस्तेमाल फ्रिक्शन को कम करने के लिए किया जाता है दोस्तों। कभी भी आपसे पूछा जाए कि कोई भी इक्विपमेंट में बेयरिंग का इस्तेमाल किस लिए किया जाता है, तो आप लोगों को बोलना है उस इक्विपमेंट के फ्रिक्शन को कम करने के लिए बेयरिंग का इस्तेमाल किया जाता है दोस्तों। यहाँ पे भी देखिए एक एंड कवर दिया हुआ है, ये जो है ये नॉन ड्राइव साइड के बेयरिंग को कवर करके रखता है और डस्ट वगैरह अंदर जाने से रोकता है दोस्तों। ये वाला जो देख रहे हैं ये लिक्विड डिफ्लेक्टर रिंग है, इसको वाटर डिफ्लेक्टर रिंग भी बोला जाता है। इसका क्या काम है, ये यहाँ से जो ग्लैंड का वाटर लीकेज होगा उसको बेयरिंग के अंदर जाने से रोकेगा दोस्तों, यही वाला लिक्विड डिफ्लेक्टर। तो यहाँ पे लिक्विड डिफ्लेक्टर एक लगा हुआ रहता है दोस्तों। ये वाला जो देख रहे हैं ये ग्लैंड पुशर है, इसका काम क्या है, ग्लैंड पुशर का जो काम है वो ग्लैंड रोप, यहाँ पे जो ग्लैंड रोप वगैरह इंस्टॉल रहते हैं उसको प्रेस करने का काम आता है ग्लैंड पुशर का। आप ग्लैंड पुशर को ऑपोजिट में क्रॉस वाइज टाइट करोगे तो वो ग्लैंड पैकिंग को हल्का सा प्रेस करना स्टार्ट कर देगा और यहाँ से जो लीकेज होते रहेगा, सोचिए ज़्यादा लीकेज है तो वो कम हो जाएगा दोस्तों जब आप लोग ग्लैंड पुशर को टाइट करोगे। ये वाला जो देख रहे हैं यहाँ पे देखिए ग्लैंड पैकिंग मैंने लिख दिया, यहाँ पे ग्लैंड पैकिंग इंस्टॉल रहता है और साथ ही लेटरन रिंग, दोनों ग्लैंड पैकिंग के बीच में एक लेटरन रिंग इंस्टॉल रहता है और यही जो है स्लिप के ऊपर बैठा हुआ रहता है और स्लिप को ग्रिपिंग करके रखता है, जिसका वजह से इस केसिंग के अंदर, पंप के केसिंग के अंदर जो भी लिक्विड रहता है यहाँ से ज़ोर से नहीं गिरता है, वो हमेशा ड्रॉपिंग में गिरेगा। ग्लैंड, जहाँ पे भी ग्लैंड पैकिंग का इस्तेमाल होता है दोस्तों, वहाँ पे पानी को पूरा बंद नहीं किया जाता। अगर सोचिए इसके अंदर पानी रहता अभी तो वो पानी को पूरा नहीं रोका जाएगा, यहाँ से रेगुलर ड्रॉपिंग होना चाहिए, नहीं तो यहाँ स्लीव हीट हो जाएगा, ग्लैंड रोप वगैरह हीट हो जाएगा। अब ये तो मैंने बता दिया ग्लैंड रोप, यहाँ पे लेटरन रिंग लगा हुआ रहता है, इसका भी काम जान लेते हैं। ये जो लेटरन रिंग लगा हुआ रहता है दोस्तों, इसी का वजह से ही ग्लैंड पैकिंग ठंडा रहता है, क्योंकि लेटरन रिंग के ऊपर रेगुलर कूलिंग वाटर गिराया जाता है और उसी कूलिंग वाटर से ये जो ग्लैंड रोप वगैरह रहता है ये लुब्रिकेट भी होते रहता है और ठंडा भी रहता है दोस्तों। इस जगह पे ये वाला जो स्लीव देख रहे हैं, यहाँ पे स्लीव का क्या काम है, स्लीव शाफ्ट को प्रोटेक्ट करता है, डैमेज होने से बचाता है। अगर ये स्लीव नहीं रहता तो शाफ्ट बहुत जल्दी डैमेज हो जाएगा, क्योंकि ग्लैंड पैकिंग इसी जगह पे लगे हुए रहते हैं और स्लीव के ऊपर ग्रिपिंग करके रखते हैं। और जब पंप रेगुलर घूमता है तो इस जगह पे थोड़ा सा हीटिंग होता है और धीरे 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 स्लीव जो है वो डैमेज हो जाता है दोस्तों। तो अगर ये स्लीव नहीं रहता तो शाफ्ट डैमेज हो जाता और स्लीव से ज़्यादा कॉस्ट शाफ्ट का है दोस्तों। ये वाला जो देख रहे हैं ये स्टेफिंग बॉक्स है। स्टेफिंग बॉक्स का क्या काम है centrifugal pump में, तो इसी स्टेफिंग बॉक्स के अंदर ही ग्लैंड रोप, लेटरन रिंग, सारा चीज़ इसी के अंदर ही इंस्टॉल होता है दोस्तों। ये वाला जो देख रहे हैं ये वेयर प्लेट है। वेयर प्लेट का क्या काम है, वेयर प्लेट इम्पेलर और स्टेफिंग बॉक्स के बीच का जो गैप है उसको कम करने का काम वेयर प्लेट करता है दोस्तों। ये वाला आप लोगों को इम्पेलर, इम्पेलर का क्या काम है, इसी का जो है मेन काम है दोस्तों। यही जब पंप रेगुलर घूमता है तो ये इम्पेलर ही प्रेशराइज करता है लिक्विड को और एक जगह से सक्शन करके दूसरे जगह में डिस्चार्ज करने का काम इसी इम्पेलर का ही होता है दोस्तों। ये वाला लॉक नट है, लॉक नट का क्या काम है, ये इम्पेलर को लॉक करके रखता है और ये शाफ्ट के साथ रेगुलर घूमता है। और ये वाला जो ब्लैक कलर का दिख रहा है आप लोगों को, ये की बना हुआ है, यहाँ पे एक की लगा हुआ रहता है और यहाँ पे एक की लगा हुआ रहता है। इस की का क्या काम है, ये इम्पेलर को लॉक करके रखता है और ये वाला जो की है ये कपलिंग को लॉक करके रखता है दोस्तों। तो ये सारा पार्ट्स का नाम था और उसका काम के बारे में मैंने बताया। अब हम लोग समझते हैं कि महीने में क्या-क्या चीज़ चेक करना चाहिए centrifugal pump में। तो हमेशा आप लोगों को महीने में एक बार दोनों bearing का लुब्रिकेशन चेक करना चाहिए। अगर यहाँ पे ऑयल लुब्रिकेशन है तो ऑयल लेवल सही है या नहीं, अगर ग्रीस लुब्रिकेशन है तो सही से ग्रीसिंग किया गया है या नहीं, इसको आप लोगों को हमेशा चेक करना है। कपलिंग में अगर लवजोई कपलिंग है तो उसका स्पाइडर वगैरह चेक करना है, स्पाइडर डैमेज तो नहीं है। alignment चेक करना है, alignment पंप का सही है या नहीं, इसको भी आप लोगों को चेक करना है दोस्तों। ग्लैंड पैकिंग को चेक करना है, ग्लैंड पैकिंग हार्ड तो नहीं हो गया है, ज़्यादा ग्लैंड से लीकेज तो नहीं हो रहा है, ये सारा चीज़ आप लोगों को महीने में एक बार रेगुलर चेक करना चाहिए दोस्तों। साथ ही पंप का जो फाउंडेशन बोल्ट रहता है, बेस बोल्ट, उसको महीने में एक बार चेक करना चाहिए। अगर वो लूज हो जाएगा तो alignment आउट हो जाएगा और पंप का जो वाइब्रेशन है वो भी बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है दोस्तों। तो ये कुछ पॉइंट्स थे, इसको आप लोगों को महीने में एक बार ज़रूर चेक करना चाहिए। स्पाइडर का कंडीशन कैसा है, स्पाइडर के साथ alignment सही से है या नहीं, मोटर और पंप का लुब्रिकेशन ऑयल का लेवल सही है या नहीं, अगर ग्रीस लुब्रिकेशन है तो सही से ग्रीसिंग वगैरह किया जा रहा है या नहीं, ग्लैंड रोप अगर इंस्टॉल है तो ग्लैंड रोप का कंडीशन क्या है, आपको ग्लैंड पुशर को खोलकर और ग्लैंड रोप का कंडीशन चेक करना है। अगर हार्ड हो गया है तो उसको रिप्लेस कर देना है, अगर रिप्लेस नहीं करोगे तो बहुत जल्दी स्लिप डैमेज हो जाएगा दोस्तों। अगर ग्लैंड से ज़्यादा लीकेज है तो आपको इसको टाइट करके ग्लैंड को सेट कर देना है, बेस बोल्ट को टाइट करना है और पूरे इक्विपमेंट को महीने में एक बार अच्छी तरह से क्लीन कर देना है दोस्तों। तो ये महीने में आपका एक बार चेक पॉइंट्स जो मैंने बताया इसको चेक कीजिएगा तो centrifugal pump का जो लाइफ है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा दोस्तों। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर इस वीडियो से आपको कुछ भी अच्छा सीखने मिला, नॉलेज मिला, तो अभी तुरंत चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए जिससे आप लोगों को रेगुलर नोटिफिकेशन मिलते रहेगा दोस्तों। चैनल का मेंबरशिप अभी तक अगर आपने ज्वाइन नहीं किया है तो तुरंत जाकर चैनल का मेंबरशिप ज्वाइन कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।